तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Sasha Banks ने भी क्या रिलीज मांगा था डब्ल्यू से और फाइनली टोनी स्टॉर्म ने भी अपना एईडब्ल्यू में डेब्यू कर लिया है। Miro भी एक एक्साइटिंग प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है, इसलिए वो एईडब्ल्यू में नहीं है और वो तो वो क्या प्रोजेक्ट है वो भी Miro ने रिवील कर दिया, उसके बारे में बात करेंगे। King woods का भी नाम एक और बार चेंज कर दिया डब्ल्यू ने। Becky lynch का भी न्यू Haircut सामने आ गया है और भी न्यू है तो चलिए सीधा वीडियो पे चलते हैं। और अगर वीडियो देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक भी करना। Sasha Banks ने भी बताया रेसलमेनिया 35 2019 में जो हुआ था, उसके बाद जब उनका टैग टीम चैंपियनशिप के लिए मेरे हिसाब से मैच था रेसलमेनिया 35 में, उसके बाद उन्होंने रिलीज़ मांगा था डब्ल्यू से उन्होंने कहा उन्होंने कहा उसके अगले दिन था मेक अ विश आपको पता होगा डब्ल्यू का एक मेक अ विश है, जिसमें वो विश पूरी करते हैं दूसरों की। तो उन्होंने कहा वो उस टाइम मूव भी नहीं कर पा रहे थे और जो भी उन्होंने क्लोथ पहनते थे उस पर बेली ने उनकी हेल्प करी थी जो तब टैग टीम में थे और वो टाइटल्स उनके बहुत ही करीब थे उन्होंने कहा। फिर उन्होंने कहा वो अपने आप को थोड़ा दूर लेके गए और रियलाइज़ करा कि Sasha Banks है कौन असली में, क्योंकि उस टाइम पे उनके पास कोई टाइम भी नहीं था और ना वो फैमिली से मीट करती थी, इसलिए उन्होंने थोड़ा टाइम लिया और फिर फिगर आउट करा वो प्रोफेशनल रेसलिंग के अलावा क्या पसंद करती है। फिर हम जानती है कि Sasha Banks ने रेसलमेनिया 37 का मेन इवेंट भी करा था बियंका बेलेयर के अगेंस्ट, चाहे वो हार गई हो लेकिन वो अच्छा मैच था। और रेसलमेनिया 38 में वो एक और बार टैग टीम टाइटल्स के लिए मैच लड़ने वाली है नयोमी और उनकी टैग टीम है, देखते हैं वो जीत पाती है कि नहीं। और जो लोग एईडब्ल्यू देखते हैं उनको पता होगा Miro बहुत ही टाइम से एईडब्ल्यू टेलीविज़न पे नहीं आए, तो उसका उन्होंने रीजन बताया कि वो अभी ब्रुकलिन में है और एक वो स्पेशल प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। आईएमडीबी के अकॉर्डिंग वो भी एक TV series east New York पे काम कर रहे हैं। तो देखते हैं Miro कब आते हैं वापस से एईडब्ल्यू में, क्योंकि थे एईडब्ल्यू में बहुत ही डोमिनेंट थे और टीएनटी चैंपियन भी वो बहुत ही डोमिनेंट थे। देखते हैं वो कब आते हैं वापस। और RAW में आप सबने देखा होगा बियंका बेलेयर ने रिटर्न करा और बाल काट दिए थे Becky lynch के। तो उसके बाद न्यू Haircut के साथ Becky lynch ने फ़ोटो पोस्ट करी है कि मज़ाक बियंका बेलेयर पे उड़ा ना कि उन पे, क्योंकि वो अभी बहुत ही कूल लग रही है अपने न्यू लुक में। मेरे हिसाब से ये इनका लास्ट सेगमेंट ही था, क्योंकि स्मैकडाउन में मेरे को नहीं लगता कि वो आने वाले हैं इस बार। सीधा वो रेसलमेनिया नाइट वन में फाइट करेंगे RAW वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए। आप सबको क्या लगता है कौन जीतेगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। आप सबको पता होगा कि सऊदी अरेबिया के इवेंट में जेवियर वुड्स King woods बन गए थे। डब्ल्यू ने तब से उन्हें कॉल यही कर रहे थे King woods, लेकिन इस बार डब्ल्यू ने वापस से उनका नेम चेंज करके जेवियर वुड्स कर दिया। ये जब बैरन कॉर्बिन किंग बने थे उसकी तरह नहीं है कि किंग कॉर्बिन वो पता नहीं बहुत टाइम से ही बुला रहे थे हैप्पी कॉर्बिन से पहले जो उनका गिमिक था, और उस पर कोई इंटरेस्ट था भी नहीं, ना इसमें भी नहीं है वैसे तो। और जो अब उनका टैग टीम मैच होने वाला है जेवियर वुड्स और कोफी किंगस्टन का, देखते हैं उसमें कौन जीतेगा। और आप सब जानते हो कि केविन ओवंस ने अभी थोड़े टाइम पहले ही डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ रीसाइन करा था, उससे पहले न्यूज़ थी कि वो एईडब्ल्यू में भी जा सकते हैं, लेकिन उन्होंने बताया विंस चाहते थे कि वो कंपनी ना लीव करे और उन्होंने बिल्कुल क्लियर कह दिया था कि वो नहीं चाहते केविन ओवंस को लीव करे डब्ल्यू तो केविन ओवंस ने इस पर कहा वो फील करते हैं डब्ल्यू वो उनकी एक्सटेंडेड फैमिली है क्योंकि वो पिछले सात साल से काम कर रहे हैं इस कंपनी में और उनके बहुत फ्रेंड्स भी बने हैं इस कंपनी में। और अब उनका रेसलमेनिया में केओ शो होने वाला है जिसमें स्पेशल गेस्ट है Stone cold steve austin. तो देखते हैं उसमें मैच होता है कि नहीं। और Stone cold steve austin की बात ही हो रही है तो रिंग साइड न्यूज़ ने बताया कि Stone cold steve austin का रिटर्न सिर्फ़ एक वन टाइम थिंग है डब्ल्यू की और उसके बाद वो नहीं दिखेंगे आपको, उसके ज़्यादा चांसेस है, लेकिन उनका प्लान्स कभी भी चेंज हो सकते हैं डब्ल्यू में। आप सबको क्या लगता है कि रॉ आफ्टर रेसलमेनिया में Stone cold steve austin आ सकते हैं कि नहीं? कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। और Dolph ziggler भी जो करंटली एनएक्सटी चैंपियन है, उन्होंने कहा कि पिछली मतलब एनएक्सटी से जस्ट पहले रॉ में ही उनको कॉल अप किया था कि वो इस बार एनएक्सटी में आने वाले और फेस करने वाले हैं उनको, जिनको आज तक उन्होंने देखा भी नहीं था। उन्होंने कहा उन्होंने स्टिल पॉसिबली करा ये चीज़ और फिर वो एनएक्सटी चैंपियन भी बन गए थे। उन्होंने कहा इस सैटरडे स्टैंड एंड डिलीवर में उनका और जो ब्रॉन ब्रेकर का मैच है तो उनका कोई प्लान नहीं है कि वो एनएक्सटी चैंपियनशिप हारेंगे और वो सिर्फ़ थ्री वीक ट्रांजिशनल चैंपियन ही नहीं रहेंगे। उनका प्लान है वो लॉन्ग टर्म रहे और एनएक्सटी को एक बड़ा ब्रांड बनाने में भी हेल्प करे। तो देखते हैं Bron Breakker versus Dolph ziggler में कौन एज एनएक्सटी चैंपियन बाहर आता है एनएक्सटी स्टैंड एंड डिलीवर से। बेटिंग ऑड्स तो फेवर कर रहे हैं ब्रॉन ब्रेकर को क्लियरली देखते हैं वो जीत पाते हैं कि नहीं। और थंडर रोजा आपको पता होगा जो न्यू एईडब्ल्यू वुमेन्स चैंपियन बनी है डॉक्टर ब्रिट बेकर को हरा के। उन्होंने कहा वो पूरे डिवीज़न में चेंज करना चाहती है और जो अब एईडब्ल्यू के कनेक्शंस भी है जापान के साथ और उन्होंने खुद भी परफॉर्म करा है टोक्यो जोशी प्रो में तो वो चाहती है कि वो एक बार जापान में भी चैंपियनशिप लेके जाए और डिफेंड करे। और वो भी फेस है, मेरे हिसाब से मुझे ज़्यादा हील स्टार ज़्यादा अच्छे लगते हैं कैनी ओमेगा भी मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं as compare to Adam Hangman Page और रोमन रेंस का हील तो फार बेटर है उनके फेस से। और थंडर रोजा ने यह भी कहा था वो एक फाइटिंग चैंपियन बनना चाहती है, देखते हैं वो कब तक अपना टाइटल अपने पास रखती है। क्योंकि अब बहुत सारे बड़े स्टार्स भी आ गए एईडब्ल्यू में। आज टोनी स्टॉर्म ने भी डेब्यू करा अपना एईडब्ल्यू में। उनका मैच था ओवन हार्ट्स के टूर्नामेंट में जिसमें वो जीत गई थी क्योंकि उनका डेब्यू था तो उन्हें जीतना ही था। देखते हैं टोनी स्टॉर्म कब तक जाती है एईडब्ल्यू वुमेन्स चैंपियनशिप के पीछे के पहले वो टीबीएस चैंपियनशिप के पीछे जाती। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर।
इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे।
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।